Hello everyone, so guys engineers आप सभी के लिए NWDA में एक वैकेंसीज निकाली गई है। यहाँ पे जितने भी इंजीनियर्स हैं उन सभी के लिए कुछ खास वैकेंसीज अनाउंस करने वाला हूँ आज के इस वीडियो में। डिप्लोमा होल्डर हो या बीटेक होल्डर हो, उन दोनों के लिए यहाँ पे एलिजिबिलिटी है। यहाँ पे समझते हैं इस पर्टिकुलर वैकेंसीज के बारे में, ध्यान से देखेंगे गाइज। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है Jal Shakti government of India NWDA। यहाँ पे जूनियर इंजीनियर की जो वैकेंसीज हैं सिविल वाले बच्चों के लिए यहाँ पे देखने को मिलेंगे। इसमें और भी पोस्ट हैं, junior accountants, officer, draughtsman, upper division clerk, stenographer और लोअर डिवीजन क्लर्क, ये सारी वैकेंसीज यहाँ पे हैं और सबकी एलिजिबिलिटी भी बताऊंगा। यहाँ पे जो बच्चे JE की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिनकी ब्रांच सिविल है, यहाँ पे सिविल की JE की वैकेंसी इसमें इंक्लूड की गई है। लेवल सिक्स की जॉब है, जैसा कि आपको पता है कि JE का लेवल है तो लेवल सिक्स ही होगा। और अनरिजर्व के लिए यहाँ पे सात, ओबीसी के लिए चार, एससी के लिए कोई वैकेंसीज नहीं है यहाँ पे, जनरल में ही काउंट होंगे। एसटी के लिए एक है, ईडब्ल्यूएस के लिए वन है। टोटल कुल मिला के यहाँ पे तेरह सीटें खाली हैं, यहाँ पे थर्टीन सीटें यहाँ पे अवेलेबल है। वैकेंसीज कम है नो डाउट, लेकिन एटलीस्ट जो बच्चे सिंसियरली पढ़ाई कर रहे हैं वो डेफिनेटली इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन को दे सकते हैं। और यहाँ पे एग्जामिनेशन का पैटर्न वगैरह भी आपको समझा दूंगा, सिलेबस भी बता दूंगा एक नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन यहाँ पे बाकी चीजें आप समझ लीजिए। यहाँ पे अट्ठारह से सत्ताईस वर्ष की एज का क्राइटेरिया रखा गया है। अगर आपको इस एग्जामिनेशन को देना है तो आपकी एज एटीन टू ट्वेंटी सेवन होनी चाहिए। बाकी जितने भी पर्टिकुलर वैकेंसीज हैं उनके सबके क्राइटेरिया एज वगैरह के अलग अलग हैं। तो बेसिकली यहाँ पे इंजीनियर्स ज़्यादा हैं तो इंजीनियर्स के लिए बात करूंगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि क्वालिफिकेशन में क्या मांगा है। अब जैसे JE की क्वालिफिकेशन है जूनियर इंजीनियर में सिविल की, तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि इसेंशियल क्वालिफिकेशन में लिखा हुआ है कि डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग और equivalent from the recognised institution university और इक्विवेलेंट। अब यहाँ पे इसेंशियल में इन्होंने डिप्लोमा लिखा, डिजायरेबल में, डिजायरेबल में देखिए क्या लिखे हैं, डिजायरेबल में लिखे हैं डिग्री इन सिविल इंजीनियरिंग और equivalent from the recognise university और इक्विवेलेंट, या इंस्टीट्यूशन लिखना चाहिए था यहाँ पे इनको। तो यहाँ पे ये क्वालिफिकेशन आपको रिक्वायर्ड है इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन के लिए जो NWDA का फॉर्म आया है, जिसमें तेरह वैकेंसीज हैं सिविल की। इसके अलावा क्या क्या चीजें हैं यहाँ पे, जैसे बाकी के क्वालिफिकेशन दिए हुए हैं, उसके बाद इंपॉर्टेंट डेट कब से कब तक फॉर्म फिलिंग होगी। तो देखिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है वो अठारह तीन दो हज़ार तेईस से, राइट, यानी कि आज से ही शुरू हो रहा है। और यहाँ पे last date for submission of online application is seventeen, सत्रह चार दो हज़ार तेईस है, मिड नाइट तक लिखा हुआ है, ठीक। Date of conduct of exam में सीबीटी मोड पे जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होंगे will be notified later on the website. आगे बताऊंगा आपको कि यहाँ पे सीबीटी भी है, कंप्यूटर बेस्ड ओएमआर सीट वाला भी एक एग्जाम होगा, यहाँ पे आपको बता बता रहा हूँ अभी थोड़ी देर में।
यहाँ पे देखिए इसमें एप्लीकेशन फ़ी जो रखी गई है वो आठ सौ नब्बे रुपये plus GST plus bank charge almost मान के चलो कि यहाँ पे एक हज़ार रुपये आपको पे करने पड़ेंगे। और उसके साथ साथ में ओबी ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए 550 plus GST plus bank charge for SC ST and PWD candidate के लिए है। ये ऊपर वाला जो था ऑब्वियसली बात है जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए लगभग लगभग एक हज़ार पे करना पड़ेगा और 550 किसके लिए एस सी एस टी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए, जो कि नॉन रिफंडेबल फ़ी होती है। और यहाँ पे एज रिलैक्सेशन का क्राइटेरिया वैसा ही है जैसा कि हर जगह लागू होता है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। तो यहाँ पे ये पूरा का पूरा एज रिलैक्सेशन का क्राइटेरिया है। अगर आप कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको एज में रिलैक्सेशन वहाँ पे मिलता है। साथ ही साथ अगर बात करूँ गाइज यहाँ पे रिजर्वेशन स्कीम की, तो रिजर्वेशन स्कीम भी उसी तरीके से आपको फॉलो करना होगा। यहाँ पे सिलेक्शन क्राइटेरिया देखिए, अब सिलेक्शन क्राइटेरिया में लिखा हुआ है कि जो फर्स्ट स्टेज एग्जामिनेशन होगा वो ऑप्टिकल मार्क रिस्पॉन्स यानी कि ओएमआर शीट पे आपको 100 क्वेश्चंस 90 मिनट में करने होंगे, एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन होंगे, ठीक है। अब इसका डिटेल सिलेबस की वीडियो एक अलग से बनाऊंगा, डिटेल सिलेबस भी है मेरे पास जिसमें आपको बताऊंगा कि किस किस पोर्शन से क्या क्या आपको देखने को मिलेगा। सेकंड स्टेज जो एग्जामिनेशन, सेकंड स्टेज में पहले तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाता है। इसमें देखिए, in case of unreserved OBC EWS candidate will be shortlisted by 20 times of the vacancy while the 50 times of the vacancy of the for the SC ST and PWD। 50 गुना इनको सेलेक्ट किया जाएगा, 20 गुना आपको अनरिजर्व ओबीसी और ईडब्ल्यूएस। ये सेलेक्ट होके कहाँ जाएंगे? डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। Will be invited for document verification. If the candidate fail to appear for the document verification on the specific date and time, it will be presumed that the candidate is not interested in the post and his her candidature is liable for rejection. जो नहीं पहुंचेगा उसका कैंडिडेचर कैंसिल हो जाएगा विदाउट एनी फर्दर नोटिस, किसी भी फर्दर नोटिस के बगैर। Thereafter candidate for all the post will be appeared at the computer based test. लिखा हुआ है कि उसके बाद कैंडिडेट को अपीयर होना पड़ेगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में 100 क्वेश्चंस 90 मिनट अगेन, यहाँ पे लिखा हुआ है 100 क्वेश्चंस 90 मिनट में फिर से उनको एक देना होगा। और rank position will be prepared based on the score secured by the candidate in the second stage computer based. अब फिर से उनकी रैंक लिस्ट बनाई जाएगी जो उन्होंने सेकंड स्टेज में अपने रैंक सिक्योर की है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ऑलरेडी हो गया रहेगा, आपके फाइनल रिजल्ट उसके बाद पब्लिश कर दिए जाएंगे। कुछ पोस्ट एक्स्ट्रा थी स्टेनोग्राफर वगैरह की जहां पे टाइपिंग वगैरह के टेस्ट होते हैं, तो वो आपका शॉर्ट हैंड टाइपिंग वगैरह यहाँ पे लिखा हुआ है, उनके लिए है, वो JE की पोस्ट के लिए नहीं है।
अप्लाई करने के लिए आप NWDA की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप सिंसियरली पढ़ाई कर रहे होगे सिविल इंजीनियरिंग की तो डेफिनेटली इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन को टारगेट कर सकते हैं आप लोग। और साथ साथ में जो बच्चे किसी भी जे एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे हैं वो जरूर engineers adda के साथ अपनी प्रिपरेशन को कर सकते हैं, चाहे आपको सब्जेक्टिव एग्जामिनेशन हो, ऑब्जेक्टिव हो या फिर ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव जैसा कि एसएससी JE होता है प्री प्लस मेंस। उन सभी बच्चों को यही बोलना चाहूँगा, चाहे आपकी ब्रांच सिविल है, मैकेनिकल है या इलेक्ट्रिकल है, आपको कंप्लीट स्टडी जो है सिविल इंजीनियरिंग की सिविल इंजीनियरिंग महापैक में सारे ही बैचेस, इसी तरीके से इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल, इन सभी बैचेस को मिनिमम प्राइस में ज्वाइन कर सकते हो। लगभग तीन हज़ार रुपये में आपको ये बैचेस मिल जाते हैं, जिसमें आपको tech, non tech, test series, e book, everything, सारा कंटेंट आपको इसमें प्रोवाइड किया जाता है। कैसे ज्वाइन करना है, Adda247 का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको डाउनलोड कीजिए और उसके बाद एक डिस्काउंट कूपन कोड यहाँ दिख रहा है, इसको यूज़ करने के बाद ही इनकी प्राइस जो है वो तीन हज़ार में आपको मिल पाएंगे। तो गाइज यूज़ कीजिए डिस्काउंट कोड और डिस्काउंटेड प्राइस में ज्वाइन करके अपनी स्टडी को कंटिन्यू कीजिए। Thank you so much. Syllabus की वीडियो जल्द ही लाऊंगा, इसी चैनल पे आपको प्रोवाइड कराऊंगा प्रॉपर सिलेबस क्या है इसका, और बाकी एग्जामिनेशन के लिए जो प्रिपरेशन कर रहे हो एज इट इज प्रिपरेशन करते रहिए। Thank you so much guys.